हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, अभी अभी bpsc के द्वारा एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है और इस नोटिस के माध्यम से जैसे कि अभी बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 का आवेदन लिया जा रहा है और आज से आप लोग रजिस्ट्रेशन के साथ साथ फॉर्म भी भर पाएंगे। और एक बड़ा अपडेट आ चुका है यहाँ पे, जो स्टेट और उम्र सीमा में छूट को लेकर के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पे आयोग के द्वारा नोटिस जारी किया गया है। तो यहाँ पे देखेंगे नोटिस हम लोग, यहाँ पे देखेंगे तो ये है आवश्यक सूचना बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक कुल उनहत्तर हज़ार सात सौ छः पदों एवं पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत कुल नौ सौ सोलह पदों पर नियुक्ति हेतु दिनांक चार नवंबर दो हज़ार तेईस को विज्ञापन संख्या सत्ताईस स्लैश दो हज़ार तेईस प्रकाशित किया गया था और उक्त क्रम में प्राप्त शिक्षा विभाग के पत्रांक दिनांक सात ग्यारह दो हज़ार तेईस एवं पत्रांक दिनांक आठ ग्यारह दो हज़ार तेईस के आलोक में निम्नांकित बिंदु को समाहित किया जाता है, यानी जो बदलाव किया गया है इसमें नोटिफिकेशन में देखेंगे तो यहाँ पे दिया गया है कि मध्य विद्यालय वर्ग सिक्स टू एट के विद्यालय अध्यापक एवं प्रारंभिक शिक्षक प्रशिक्षित वर्ग सिक्स टू एट के लिए दस अप्रैल 2023 के पूर्व पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को मात्र इस प्रथम संव्यवहार में अधिकतम आयु में दस वर्ष की छूट दिनांक एक आठ दो हज़ार तेईस के आधार पर दे होगी। यानी कि जो दो हज़ार दस अप्रैल दो हज़ार तेईस के पूर्व जो लोग स्टेट किए हैं, चाहे वो मध्य विद्यालय शिक्षा के लिए डिग्री लिए हों या यहाँ पे सिक्स टू एट के जो प्रारंभिक शिक्षा के लिए लिए हों, तो उनको यहाँ पे दस अप्रैल 2023 के पूर्व के जो अभ्यर्थी हैं उनको स्टेट में यहाँ पे यूज कर सकते हैं अपना उस स्टेट को, और इनको उसी के आधार पे दस वर्ष का एज में छूट दिया जाएगा, जो आपका एक आठ दो हज़ार तेईस के अनुसार आपका छूट ये लागू होगा। और इसके अनुसार यहाँ पे नोट में दो पॉइंट दिया गया है, तो उसको समझ लेंगे कि आपको करना क्या है। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा स्टेट 2023 के रिजल्ट कार्ड नंबर के स्थान पर BSCB unique ID number एवं निर्गत तिथि के स्थान पर परीक्षा फल प्रकाशन की तिथि अंकित करेंगे। यानी जब आप फॉर्म भरेंगे और 10 अप्रैल 2023 के पूर्व के पास हैं आप स्टेट, तो वहाँ पे आपको करना क्या है कि जहाँ पे आपका 2023 के रिजल्ट कार्ड नंबर के स्थान पर यूनिक आईडी नंबर डाल देना है और निर्गत तिथि जहाँ पे पूछ रहा है वहाँ पे आपका परीक्षा फल प्रकाशन की तिथि डाल देना है। और यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन पत्र में मध्य विद्यालय एवं प्रारंभिक शिक्षक प्रशिक्षण के लिए सीटेट उत्तीर्ण उम्मीदवार प्रमाण पत्र अंक पत्र में अंकित सीरियल नंबर एवं निर्गत तिथि अंकित करेंगे। यानी जो सीटेट अभ्यर्थी हैं वो क्या करेंगे कि प्रमाण पत्र में जो आपका सीरियल नंबर है उसको डाल देंगे आपका, जहाँ पे दो हज़ार तेईस के कार्ड नंबर मांगा जा रहा है वहाँ पे सीरियल नंबर होगा। और इस तरीके से आप लोग अपना फॉर्म भर लेंगे। और ध्यान देंगे साथियों कि आपका रजिस्ट्रेशन चौदह तारीख तक होगा, लेट फाइन के साथ सत्रह तक होगा। उसके बाद केवल आप लोग फॉर्म ही भर पाएंगे पच्चीस तक। और यहाँ पे आयोग के पास काफ़ी कम समय है, चूँकि आपका एग्जाम भी संभावित है सात से दस दिसंबर के बीच में। तो आप लोग फॉर्म में कोई गलती ना करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको कोई दूसरा मौका नहीं मिलने वाला है फॉर्म एडिट करने के लिए। तो सावधानी से फॉर्म भरेंगे सब और अच्छे से को भर करके फाइनल सबमिट करेंगे। उम्मीद है कि आप लोग अब अच्छे से अपना फॉर्म भर लेंगे। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा इस अपडेट के लिए। मिलते हैं नए अपडेट में। धन्यवाद।